आदाब, हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको दाल साग की रेसिपी दिखाएंगे और ये भी हम राइस कुकर में बनाएंगे। राइस कुकर के नाम से लगता है कि हम राइस कुकर में सिर्फ राइस ही बना सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। मैंने बहुत से एक्सपेरिमेंट किए हैं उसमें और वो मेरे सारे सक्सेसफुल हुए हैं। मैंने राइस कुकर में केक भी बनाया है, दाल भी मैंने देखिए बनाई है, और चावल तो खैर बिरयानी भी मैंने बनाई है। स्टूडेंट बिरयानी मैंने राइस कुकर में ही बनाई थी। तो पूरी एक मेरी एक प्ले लिस्ट है recipes cooked in rice cooker, तो आप वो देख सकते हैं। तो आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं कि राइस कुकर को कैसे इस्तेमाल करना है। कभी कभी ये होता है कि घर में हम चीज़ें ला के रख देते हैं, कुछ इलेक्ट्रॉनिक या इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज, और हमें मालूम नहीं होता है उसका क्या क्या यूज़ हो सकता है। इस वीडियो में मैं आपको यही दिखाना चाह रही हूँ कि राइस कुकर से हम बहुत से काम कर सकते हैं। तो सिर्फ हम उसमें राइस ही नहीं बनाते हैं, दाल भी बना सकते हैं। और दाल तो इस वीडियो में मैं आपको वही दिखाऊंगी। आमतौर पर क्या होता है कि हम अपने घरों में दाल जो है राइस कुकर में नहीं बनाते हुए कुकर में बनाते हैं, क्योंकि उनको उसमें ज़्यादा आसानी होती है, जल्दी बन जाता है, दो तीन विसल्स देते हैं और हमारी दाल तैयार हो जाती है। या कोई भी चीज़ हम बनाते हैं बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। लेकिन घर में अगर कोई चीज़ ऐसी पड़ी है जो हम उसको यूज़ नहीं कर रहे हैं, ला के हमने छोड़ दिया है, तो एक होता है राइस कुकर। तो उसको हम मैक्सिमम यूज़ कैसे करें, या फिर स्टूडेंट्स हैं, वर्किंग वुमेन हैं, या जो अपने घरों से दूर बच्चे रह रहे हैं, उनके लिए बहुत अच्छे और काम का अप्लायंस है ये। अगर वो ख़रीद के रखे हुए हैं तो इस तरह से वो उसमें बहुत सी चीज़ें बना सकते हैं। हम और भी चीज़ें बना के उसमें डालेंगे कि राइस कुकर में और क्या क्या बन सकता है, हम वो भी जल्द डालेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम बता देते हैं इसको हमने कैसे तैयार किया है। दाल साग के इंग्रेडिएंट्स मैं आपको दिखा देती हूँ। मैंने ये थ्री फोर्थ कप दाल को भिगो के रखा हुआ था पानी में एक डेढ़ घंटे से। तो उसको फिर मैंने इसमें कुकर के बोल में मैंने इसको रख दिया है। पानी बिल्कुल मैंने हटा दिया था, तो इसलिए मैंने इसको बिल्कुल दाल फूल चुकी है, बिल्कुल डबल हो गई है। अब इसके अंदर मैं पालक डालूंगी। मैंने पालक डाल दिया है इसमें, और इसमें मैं डालूंगी वन टीस्पून लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून लहसुन का पेस्ट। और इसमें जो बाकी इंग्रेडिएंट्स हैं, वन टीस्पून मैं हल्दी डालूंगी और वन टीस्पून मैं लाल मिर्च डालूंगी इसमें, और वन एंड हाफ टी स्पून इसमें मैं नमक डालूंगी। और इसमें अब मैं पानी डाल देती हूँ।
इसमें मैं अंदाजे से ही पानी डाल रही हूँ कि ये बिल्कुल हाफ मैं भर दूंगी, हाफ तक आ जाएगा इसमें पानी। बस मैं इतना ही इसको भर रही हूँ और इसको अब मैं राइस कुकर में रखूंगी। ये मैंने इसमें रख रही हूँ और इसको अब मैं बंद कर देती हूँ। अब मैं इसको ऑन कर देती हूँ और ये कुकिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। फिर मैं आपको थोड़ी देर में दिखाती हूँ। मैं आपको दिखाती हूँ दाल पक गई है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से दाल गल गई है, बिल्कुल एक दूसरे में मिल गई है। हमें इसमें मथनी चलाने की ज़रूरत नहीं है, जिसको हम घोटते हैं जैसे, उसमें करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है इधर। तो अब इसको हम बघार लेंगे। बघार आप जैसे मर्जी चाहे कर सकते हैं, प्याज से, ज़ीरे से, लहसुन से, टमाटर से, वो बघार आपकी मर्जी, आप उसको कैसे कर सकते हैं। बस मुझे इसमें इस रेसिपी में ये दिखाना था कि हम कुकर में किस तरह से दाल पकाएं। चलिए मैं इसको बघार के भी आपको दिखा देती हूँ। आप इसकी कंसिस्टेंसी भी देख सकते हैं। हमें इसमें पानी मिलाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, हमें बिल्कुल अप्रोप्रिएट है जितना हमें कंसिस्टेंसी इसकी चाहिए। आप चाहें तो इसको पतला कर सकते हैं जैसे आपकी मर्जी है, लेकिन हम इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे। इसको आधा घंटा लगा है पकने में राइस कुकर में। ऐसे तो हम जब कुकर में तैयार करते हैं तो दो तीन सीटी में दालें हो जाती हैं, लेकिन क्योंकि राइस कुकर में पका रहे हैं तो इसको इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। तो ये है कि मैंने आपको बस ये दिखाना था कि कुकर में हम राइस कुकर में हम क्या क्या काम कर सकते हैं।
मैंने दाल को एक बोल में पलट लिया है।
मैंने पैन रख दिया है, सबको मैं घी से बघारूंगी। आप आपकी मर्जी हो तो आप घी से भगा रहे हैं, मक्खन से या तेल से। पहले मैं थोड़ा सा लहसुन डाल रही हूँ, हल्का सा ब्राउन कर लूँगी इसे मैं। मैं दाल को लहसुन से बघार रही हूँ। ये ब्राउन हो गया है, मैं इसको बंद कर देती हूँ। मैंने दाल बघार के उसको ढक दिया था ताकि उसका जो अरोमा है बचा रहता है। दाल को हमेशा टाइम पे ही भगाना चाहिए, जब आप दस्तरखान पे या डाइनिंग टेबल पे लगाएं। पहले से भगा के रखते हैं तो वो मज़ा नहीं आता है, तो इसलिए मैंने दाल को भगार के उसको ढक दिया है। अब मैं इसको दस्तरखान पर लेकर जाऊंगी। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो नीचे एक लाइक का बटन है, आप उसे प्रेस कर दीजिएगा। नीचे सब्सक्राइब का भी बटन है, अगर आप उसको प्रेस करेंगे तो आपको हमारे नए नए वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, अदरवाइज़ आपको रेगुलर अपडेट नहीं मिलेगा कि हमने कौन सी वीडियो को अपलोड किया है, और वो हो सकता है कि आपसे मिस हो जाए। तो बेल आइकन आप ज़रूर दबा दीजिएगा। अगली बार मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। देखते रहिए Shaila's Dastarkhwan.